जो stress मैनेजमेंट की बात आती है, क्योंकि अभी जो लाइफस्टाइल है इसमें stress मैनेजमेंट एक महत्वपूर्ण भूमिका लेती है, क्योंकि depression में छोटे-छोटे बच्चे भी depression में चले जाते हैं, कहीं-कहीं सुसाइड की केस भी ज़्यादा बढ़ते हैं। और आपने तो 50,000 किलोमीटर की पदयात्रा भी की, काफ़ी सारे ट्रेनिंग कैंप भी किए। stress मैनेजमेंट ये लाइफस्टाइल की वजह से है?
देखिए, आपने जो प्रश्न पूछा वो बहुत जोरदार प्रश्न है और वो हर व्यक्ति से जुड़ा हुआ प्रश्न है।
जी। जी जी, मुझसे भी जुड़ा हुआ है, <laughs> ऑफिस में भी काफ़ी stress होता है।
ऐसा है, हाँ, ऐसा कोई इंसान नहीं जिसे टेंशन नहीं होता हो, जो तनाव में नहीं आता हो।
जी। जी जी जी। जी।
ये आज के ज़माने की सबसे बड़ी समस्या है।
जी जी जी।
पूरी दुनिया में कोई ऐसी टेबलेट नहीं है, कोई ऐसी मेडिसिन नहीं है, कोई ऐसी दवा नहीं है कि दवा खाओ, टेबलेट खाओ, टेंशन फ्री हो जाओ, stress free हो जाओ, तनाव फ्री हो जाओ, ऐसा कोई मेडिसिन नहीं है।
जी। जी, करेक्ट। जी। जी। जी जी जी। जी। जी जी।
इस stress की वजह से कितनी बीमारियां बढ़ने लगी और सबसे बड़ी बीमारी आई depression की।
यस।
वर्तमान में मैं देख रहा हूँ, मैंने तो हजारों किलोमीटर की पैदल यात्रा की है।
हम्म। जी
मुझे संत बने को 47 साल हो रहे हैं। इस नाते हर प्रांत में, हर जाति, हर धर्म के लोगों से हमारा सीधा संपर्क रहा।
जी जी।
अभी पिछले 13 वर्षों से मैं ये सब कुछ संपर्क कट ऑफ करके ज़्यादा जंगल, गुफाएं, नदियां, समंदर और पुराने मंदिर में अपनी तपस्या, साधना और समाधि में रहता हूँ।
जी। जी जी। जी।
बहुत थोड़ा सा समय मैंने बस्ती में आने का रखा, खास करके इसलिए हमारे ऋषि मुनियों की प्रेरणा रही कि भाई इसके लिए कुछ करो।
जी।
तो मैंने एक कार्यक्रम बनाया। तो पहला कार्यक्रम ये कि stress मैनेजमेंट का, इसके लिए मैं सेना, पुलिस, आईएएस, आईपीएस, आईआरएस या जो पत्रकार, डॉक्टर, यूनिवर्सिटियाँ, लेक्चरार, प्रोफेसर, इस तरह के लोगों में मैं एक घंटे का stress मैनेजमेंट का शिविर लगाता हूँ।
जी जी। हम्म हम्म जी। हम्म जी। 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 जी।
इस तनाव की वजह से शुगर आने का एक कारण टेंशन,
जी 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 जी।
depression, कोलेस्ट्रॉल और बीपी हाई लो होना, ये तो हुई शारीरिक बीमारियां।
जी। जी जी। करेक्ट।
इस टेंशन की वजह से ये इतना खतरनाक हो गया, आदमी रिश्तों में जीना भूल गया,
यस करेक्ट। ये
संबंधों में रहना भूल गया, और इस तनाव की वजह से इतना असहिष्णु हो गया, सहनशीलता धीरे धीरे खत्म हो रही है।
जी जी। जी।
तो जो दो आदमी के साथ नहीं रह सकता वो पांच के साथ नहीं रह सकता, जो पांच के साथ नहीं रह सकता वो सौ के साथ नहीं रह सकता। इसलिए ये समझना है कि ये तनाव को हम जब तक नहीं समझेंगे, इससे मुक्ति के लिए, तनाव से फ्री होने के लिए कुछ नहीं करेंगे तो ना तो शारीरिक समस्याओं का हल होगा, ना मानसिक समस्याओं का हल होगा। और जो एक आप देख रहे हैं घर घर में अभी जो तलाक की समस्या बहुत बड़ी हो गई है, शादी हुए महीने दो महीने हुए तलाक तलाक तलाक, तो इसका एक कारण सबसे बड़ा है तनाव, stress.
जी। चलो। जी।